नमस्कार दोस्तों, Bliss Trading के डेली एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं कल मार्केट एक्सपायरी के दिन कैसा मोमेंटम कर सकता है, किस डायरेक्शन में हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। गाइस एक चीज़ आप देखेंगे कि आज मार्केट पूरा दिन वॉलेटाइल रहा, ठीक है, हमें कोई डायरेक्शनल ट्रेड नहीं मिला। और आप देखेंगे कि हमने जो कहा था कि लेवल्स पे काम करेंगे तो हमें अच्छा ट्रेड मिलेगा। आज मार्केट देखेंगे फ्लैट खुली, हालांकि हमारा जो व्यू था कि मार्केट को गैप अप होना चाहिए था, क्योंकि लास्ट लास्ट में ये जो बाइंग आई थी कल के सिनेरियो में, हाँ ये बहुत स्ट्रॉन्ग बाइंग थी जो कि बड़े प्लेयर्स के द्वारा की गई थी। अगर मैं आपको डेटा भी दिखाऊं, अपन Telegram में चलते हैं, ये देखिए डेटा, डेटा में अगर देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे एफ I S की जो बाइंग है वो कितनी बुलिश थी, ठीक है, और यहाँ पे क्लाइंट्स जो है फंसे हुए थे। और आप देखेंगे प्रोज भी बुलिश थे और जो है डी I S का यहाँ पे कोई पोजीशन नहीं था। तो हमारी एनालिसिस लगभग ठीक थी, सही थी, लेकिन मार्केट समहाउ गैप अप नहीं हुई, इसीलिए पूरे दिन देखेंगे आप मार्केट वॉलेटाइल रहा, चौपी रहा। जो लोग प्रॉफिट कर रहे थे, अच्छे अच्छे लोग, उन लोग ने भी अपने प्रॉफिट को लॉस में कन्वर्ट कर लिया। बट खैर कल ट्यूसडे है, कल एक्सपायरी है, कल हमें कैसे ट्रेड करना है चलिए देखते हैं। अगेन लेवल लगभग सेम ही रहेंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, मार्केट फ्लैट खुल के जब तक 18,520 को नहीं तोड़ेगी, 500 से 520 के ऊपर सस्टेन नहीं होगी, तब तक हम 18,600 तक के लेवल नहीं देखेंगे। मार्केट को इस लेवल को तोड़ने दीजिएगा तभी हम 18,600 तक के लेवल देख सकते हैं। अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खुल के ऊपर चलती है और यहाँ कहीं रिजेक्शन कैंडल बनाती है तो हम यहाँ पे पुट के लिए भी काम कर सकते हैं, जो कि दोनों सिनेरियो है, यहाँ से ब्रेकआउट का भी और यहाँ से रिजेक्शन का भी। तो अभी मार्केट जिस हायर लेवल पे है तो हमें छोटे-छोटे रिजेक्शन भी मिलेंगे और ब्रेकआउट भी मिलेंगे। तो अपने को स्ट्रिक्टली जहां पे भी हम ब्रेकआउट के लिए काम करें तो भी स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस के साथ, और अगर अपन रिजेक्शन के लिए काम कर रहे हैं तो भी हम लोग स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस के साथ काम करेंगे। ओवरऑल अगर निफ्टी देखेंगे तो बुलिश ही है अभी, ठीक है। मार्केट नेगेटिव कब होगी? जब तक मार्केट 18,280 का लेवल नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग कोई भी डाउन व्यू ज़्यादातर नहीं बनाएंगे, ठीक है। मतलब स्ट्रांगली बियरिश हम लोग 18,280 के नीचे ही होंगे, ठीक है। लेकिन इंट्राडे में अगर मैं बात करूं तो अगर मार्केट यहाँ पे देखिए, अगर मार्केट 350 के लेवल को तोड़ती है कल फ्लैट खुलने के बाद अगर डाउन चलती है 350 के लेवल को तोड़ती है तो हम 280 तक के लेवल देख सकते हैं। अगेन कल एक्सपायरी है, प्रीमियम कम रहेगा तो 50 पॉइंट भी हमको अच्छा पैसा दे सकता है, ठीक है। तो ज़्यादा कोई ब्रॉडर व्यू नहीं है अभी, है ना, कि लॉन्ग टर्म व्यू क्या हो सकता है। अभी हम मार्केट जिस जगह पे है हायर लेवल पे, हमें छोटे-छोटे लेवल ही यहाँ पे निकालना होगा, क्योंकि कंफ्यूजन है, ठीक है, कि मार्केट ऑल टाइम हाई को पार करेगा या कि यहाँ से रिजेक्शन लेके नीचे आएगा। तो हम स्ट्रॉन्गली स्टॉप लॉस और स्टॉप लॉस आगे काम करेंगे, छोटे-छोटे टारगेट के लिए ही ऊपर और रिजेक्शन और ब्रेकआउट के लिए काम करेंगे, ठीक है। चलिए BNKNIFTY देख लेते हैं।
आप देखेंगे BNKNIFTY में मैंने कहा था कि मार्केट अगर चार सौ बयालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल तोड़ेगी तो हमें बयालीस हज़ार छः सौ तक के लेवल देखने को मिलेंगे और 600 के ऊपर जाएगी तो हम बयालीस आठ सौ तक के लेवल देख सकते हैं। आप देखेंगे पूरा दिन मार्केट 500 से लगभग आप देखेंगे 400 से 600 के बीच में ही कंसोलिडेट किया है, लगभग 200 पॉइंट की रेंज में। अब इतने वोलेटाइल मार्केट में लोगों को कंफ्यूजन भी होता है और फिर बार बार ट्रेड में एंट्री करते हैं, एग्जिट करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है हमारा कैपिटल लॉस होता है और हमें कोई प्रॉपर एंट्री नहीं मिल पाती है। लेकिन अगर आप लेवल पे काम करेंगे, जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे कि 500 तोड़ा तो लगभग 600 हंड्रेड पॉइंट ईजिली मिल गया। तो इस तरह से अगर काम करेंगे, मैंने कहा ना कि अभी आपको छोटे-छोटे टारगेट ही रखना है, बड़ा व्यू तभी रखेंगे जब कोई बहुत इंपॉर्टेंट लेवल टूटेगा या फिर ब्रेकआउट देगा, तभी हम उस पर काम कर पाएंगे, ठीक है। तो कल BNKNIFTY में कैसे काम करना है, मान लीजिए मार्केट कल फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद अगर ऊपर चलना शुरू होती है और बयालीस छः सौ के लेवल को तोड़ती है तो हम बयालीस हज़ार आठ सौ तक के लेवल देख सकते हैं, ठीक है। 200 पॉइंट बहुत होता है एक्सपायरी के दिन, उतना मूवमेंट अगर मिल जाता है तो फिर आप ट्रेड बंद कर दीजिए, that's it, उतना काफ़ी होता है। और नीचे के लिए क्या रखना है, आज का ये जो विक बना है, ये जो कैंडल बनी है, ठीक है, यानी कि बयालीस हज़ार चार सौ, बयालीस हज़ार चार सौ के नीचे अगर मार्केट चलना शुरू होती है समहाउ फ्लैट खुल करके, तो हम अगेन बयालीस हज़ार दो सौ तक के लेवल हम देख सकते हैं, जो कि ये लेवल है, ठीक है। बयालीस हज़ार दो सौ से दो सौ पचास ये जो स्विंग है, ठीक है, इस स्विंग से जो हमें ब्रेकआउट मिला था यहाँ तक, ठीक है, ये एक सपोर्ट हो जाता है, यहाँ से ब्रेकआउट मिला था तो हम अगेन 600 तक के गए, ठीक है। तो जब डाउन साइड मार्केट आती है तो जो स्विंग होता है उस स्विंग का हमको सपोर्ट और रेजिस्टेंस ढूंढना होता है, जो कि हम बना के आपको दे रहे हैं, ठीक है। लेवल पे ही काम करिएगा, ज़्यादा बा-, बायस नहीं होना है, फुल क्वांटिटी में अभी ट्रेड मत करिएगा क्योंकि कल एक्सपायरी है, अगेन वॉलेटाइल हो सकता है, हो सकता है हमको डायरेक्शनल ना मिले, ठीक है, क्योंकि दोनों तरफ के लेवल है, ऊपर भी है नीचे भी है। तो ऐसी सिचुएशन में हमको आ, कम क्वांटिटी से काम करना है और अपने कैपिटल को सेव करना होता है। थैंक यू गाइज, चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.